दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दिखाता हूँ नौर्थिस्ट की लोकल सबजी मार्केट दोस्तों यहाँ पर भी करेला, भिंडी, परवल, बैगन यही सम मिलते हैं लेकिन यहाँ की मार्केट्स आप देख सकते हैं बहुत ही और्गनाइजड होती हैं और्गनाइजड होने का मतलब यह है कि एक ही साथ बहुत सारी दुकाने होती हैं जो की एक स्पेसिफिक जोन में होती हैं उत्तरपुर्वी भारत के समाज में महिलाओं की पुरसों के बराबर सह भागिता रहती हैं इसलिए इन दुकानों पर ज़्यादातर आपको महिलाएं देखने को मिलेंगी जो की बैट करके सबजियों का कारोबार करती रहती हैं दोस्तों जादातर सबजीयां बाहर से आती हैं इसलिए सबजीयां मिलती तो हैं लेकिन सबजीयों के दाम काफी महँगे रहते हैं मतलब कि यहां पर आप 100 रुपए से नीचे बामुस्किल ही कोई सबजी पापाएंगे यह बोरे में रखी हुई लाल और हरे कलर की चीज तामबूल है जिसे देशी भासा में सुपाडी भी कहा जाता है यहां इन फलों को तोड़के निकाली जाती है तो दोस्तों यहां की मार्केट में यहां एक विसेश चीज मुझे दिखी उसके अलामा वही पाइनपल वही आलो गोभी तरोई यही सारी चीजें यहां पर भी मिल रही है फिलहाल यहां की सबजियों में हरी सबजियों और पत्ते वाली सबजियों की मात्रा काफी अधिक होती है मित्रों नौर्थीस्ट की मार्केट्स ज्यादा डेंसिटी वाली नहीं होती है क्योंकि यहां पर लोगों की संख्या कम है जन संख्या घनत तो कम है लेकिन फिलहाल पर्याप्त लोग इन सब्जियों को खरीदते हैं सब्जियां उनके फूड हैबिट का इंपॉर्टेंट पार्ट है तो मित्रों इस वीडियो में मैंने आपको दिखाया कि उत्तर पूरी भारत की लोकल सब्जी मार्केट्स कैसी होती है मैंने भी यहाँ पर काफी बारगेनिंग की लेकिन सब्जियों के दाम काफी उचे थे फिलहाल सब्जियां तो खाना ही है उनके विना हम लोगों का जीवन चल नहीं सकता इसलिए मैंने खरीदारी की मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थाइंक यू सो मच गाइस